हमारे आस पड़ोस की जो स्थितियां हैं उसके मद्देनज़र चुनौतियों से निपटने में हमारी सेना कितनी सक्षम है। हम पचहत्तरवां सेना दिवस मनाने जा रहे हैं, तो ये सवाल थोड़ा सा खास तौर पर मैं इसलिए भी ले रहा हूँ क्योंकि बार बार एक नेता की ओर से सवाल उठाया जा रहा है कि चीन अपनी सेना को वर्षों का प्रशिक्षण देता है और हम मात्र छः महीने का प्रशिक्षण देंगे। हम यह भी जानना चाहते हैं कि एक जनवरी से जो अग्निपथ योजना के तहत प्रशिक्षण शुरू हो चुका है, फिर भी राजनीतिक रैलियों में इस योजना का विरोध किया जा रहा है, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? क्योंकि हम देख रहे थे बहुत सारे वीडियोस कि जो अग्निवीर हैं, जो प्रशिक्षण ले रहे हैं, उनका जो उत्साह है और देश के लिए कुछ कर गुजरने का जो जज्बा है वो अपनी जगह है, लेकिन राजनीतिक रैलियों में आज भी विरोध।
आ, बिल्कुल सही कहा आपने जी, ये ये एक ऐसी चीज़ है, पहले भी हमने बात की थी इसके ऊपर जब ये शुरुआत हुई थी अग्निपथ की, तो आ, देश की क्षमता तो हम थोड़ा आगे आएंगे इस प्रश्न पर।
जी जी बिल्कुल। जी। जी। जी।
हम अगर इसी की बात करें, क्योंकि ये सवाल इसी पर लिंक्ड है अग्निपथ और अग्निवीर स्कीम के बारे में।
जी। जी।
आपको याद होगा जब आपने पहला प्रश्न किया था तब भी हमने ये कहा था कि हमें थोड़ा देखना चाहिए पहले, क्योंकि सेना कोई ऐसी काम नहीं करती जो जल्दीबाजी में करती है।
जी। जी।
इसके ऊपर उन्होंने तकरीबन तीन साल से लगातार मंथन चल रहा था, उन्होंने देखा, समझा, और सेना के लिए नहीं है ही नहीं, ऑफिसर्स कैडर में तो करते रहे हैं।
जी।
ये था कि वहाँ पाँच साल था, यहाँ जो है चार साल है, उसके भी अपने अलग कारण हैं।
जी। जी।
लेकिन ये आप देखिए पहले अग्निवीर का को उनको क्या मिल रहा है, अग्निवीर को, कि आप देखिए कि जो उनकी दस और बारह जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रखी गई है, एक तो ये है इसमें, दूसरा जो भी उनके पे एंड अलाउंसेज मिल रहे हैं तीस हज़ार हैं, तीस हज़ार से लेकर के और तकरीबन आप देखें, और अलाउंसेज अलग हैं, चाहे जहाँ भी ड्रेस अलाउंस है, चाहे वो हाउस रेंट हॉस्पिटल अलाउंस या वो जो फील्ड एरिया, बाकी जो अलाउंस है जो तो हैं ही हैं साथ में।
जी। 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 जी।
और तकरीबन ये पौने पाँच लाख बनता था एक साल का, उसके बाद चौथे साल तक ये मेरे ख्याल से पौने सात लाख तक पहुंच जा रहा था।
जी।
एक सवाल इसमें था जो हमने उस समय भी रेज किया था कि डीए जो महंगाई के हिसाब से बढ़ रहा है उसका क्या वो है। हालांकि अगर आप देखें तो ओवरऑल जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स आज भी हैं इसमें जैसे हमने अभी बात की इनकी पे एल अलाउंसेज की, दस परसेंट हर साल है।
इसमें जी। जी। जी।
अभी भी जो गवर्नमेंट जो सर्वेंट्स हैं जिनको मिलता है, एक इंक्रीमेंट मिलता है, वो इंक्रीमेंट जो है तकरीबन अगर आप देखें तो
जी।
ये आ, वही तीन परसेंट करीब हो जाता है और तकरीबन पाँच से छः परसेंट इनका हो जाता है डीए तो वही नौ दस परसेंट जाता है।
जी। जी। जी।
बट इसकी भी बात चल रही है कि डीए का कंपनसेट कैसे किया जाए।
जी।
तो मेरे हिसाब से तो ये भी आ, उसमें देखा जाएगा एमोलमेंट्स उनकी बढ़ेंगी ही।
जी।
और जो जो सुविधाएँ फैसिलिटी सबको मिल रही हैं उनको भी मिलेंगी।
जी।
बट आप सबसे बड़ी बात जो आ, हमारे बाकी लोग नहीं समझ पा रहे हैं कि आप सोचिए कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट कितना होगा।
जी।
जो भी आदमी उसमें जा रहा है जो माहौल में उस माहौल में रहेगा उसको जो ट्रेनिंग दी जाएगी जिस तरह की आधे लोगों को मेरे ख्याल से जो इस पर बात कर रहे हैं उनको यही नहीं पता कि फ़ौज की ट्रेनिंग क्या है क्या दी जाएगी।
जी। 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 क्या है? बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
वो छः महीने की बात कर रहे हैं ट्रेनिंग छः महीने की ट्रेनिंग फ़ौज ने अपना सोच समझ के किया है कि क्या ट्रेनिंग देनी है।
जी। जी।
और ट्रेनिंग ये नहीं वो ख़त्म हो जाती कि ट्रेनिंग सेंटर में आए और ख़त्म हो जाए।
जी। जी।
वो बिल्कुल बेसिक ट्रेनिंग होती है।
जी।
ये जब अपने रेजिमेंट बटालियंस में पहुंचेंगे तो इनको और ट्रेनिंग दी जाएगी स्पेसिफिक ट्रेनिंग जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी। जी।
ये तो बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग है जो यहाँ पर दी जा रही है इनको।
जी।
दूसरी चीज़ ट्रेनिंग की जो बात कर रहे हैं ये कंपेयर करना पड़ेगा कि पहले सालों पहले जिस समय की ये बात कर रहे हैं उसमें क्वालिफिकेशन क्या होती थी?
जी।
Fifth six pass seventh pass कुछ होता था टेंथ पास।
जी। जी।
और कुछ ट्रेड्स में तो मतलब होता ही नहीं था कि ठीक है।
जी।
अब मिनिमम रखा हुआ है और क्या जो सिलेबस टेंथ ट्वेल्थ का है पहले वो वही अभी चल रहा है उसमें भी तो फ़र्क है।
जी। बिल्कुल।
तो ऑलरेडी अगर हमारे पास ऐसे लोग मिल रहे हैं जो ट्रेंड है इंक्लूडिंग आईटीआई का भी इसमें है प्रावधान है तो ऐसे ट्रेंड मिल रहे तो उनको कितनी ज़्यादा ट्रेनिंग हमें बेसिक मिलिट्री देनी पड़ेगी।
जी, जी। जी।
वो तो ऑलरेडी कई चीज़ें जानते हैं समझते हैं तो वो चीज़ तो देने की ज़रूरत है नहीं कि हम उनको हिंदी पढ़ाएं इंग्लिश पढ़ाएं बाकी चीज़ें पढ़ाएं वो जानते हैं।
जी, जी।
दूसरी चीज़ आप इस पर आइए कि आप देखिए दो एग्जाम्पल सिर्फ देखिए एयरफोर्स ने 3200 वैकेंसीज की थी उनके पास अग्निवीर की।
जी।
अप्लीकेशंस आए थे साढ़े सात लाख और तकरीबन सात लाख ने छः लाख नब्बे पंचानवे हज़ार ने एक्चुअली इसमें अपीयर किया।
जी। जी।
ये तो गए वही तीन हज़ार दो सौ। आप सोचिए कि दो सौ में से तकरीबन एक आदमी लिया जा रहा है तो सिलेक्शन ही जब इतना स्ट्रांग है इसमें इन लोगों को लेने के लिए तो ट्रेनिंग नेचुरली उसी हिसाब से मॉडिफाई होगी।
जी। जी। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ट्रेनिंग में फौज कोई कमी नहीं करने होने देगी और कोई नहीं होने देगा। इनफैक्ट जहाँ ये जाएंगे वो कमांडिंग ऑफिसर कभी नहीं चाहेगा कि हमारे आ, कम ट्रेनिंग वाले लोग आएँ।
जी।
तो ये सारी चीज़ें सोच समझ के की गई हैं, इसलिए ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि ट्रेनिंग में कोई कमी होगी।
जी।
और ट्रेनिंग एक ऐसी चीज़, ट्रेनिंग हम क्या वो समझते हैं, ट्रेनिंग एक्चुअली लोग सिर्फ प्रशिक्षण नहीं है, ये सिखलाई कहते हैं हम फौज में।
जी। जी।
ये सिखलाई तो हमेशा चलती रहती है और लोग यहाँ तक कहते हैं कि रिटायरमेंट के बाद भी कोई ना कोई आदमी सीखता है।
जी। जी।
तो फौजी एक जगह है कि आपको हर एक प्रमोशन पर आपको एग्जाम देना है और तब आप क्वालिफाई करते हैं।
जी। जी।
एक जवान को भी लांस नायक अगर बनना है बेसिक प्रमोशन के लिए तो उसको ये कहते हैं potential NCO cadre, potential non commissioned officers cadre, वो पास करना पड़ता है।
जी, जी। जी।
तो ये नहीं कि कोई फीती लगा लेता है प्रमोशन का ऐसे ही।
एग्ज़ाम देता है, प्रॉपर उसके उसको ट्रेन भी किया जाता है और उसके बाद वो पास होता है।
जी।
फेल हो गया तो नहीं, प्रमोशन नहीं पाता वो।
जी।
बाकी जगह कहीं नहीं है, बाकी जगह आपका टेन्योर टाइम हो गया, दस साल आपको मिल ही जाएगा, लेकिन यहाँ नहीं है।
जी। जी जी।
तो ये चीज़ है जो आप लोगों को समझना है कि सिखलाई में, प्रशिक्षण में कोई कमी नहीं होगी, नहीं ना कोई ऐसा प्रावधान है। जहाँ तक ये है कि ये राजनीतिक रैलियों में लिया जा रहा है, ये राजनीतिक रूप देना ये गलत है क्योंकि अभी तक कोई भी सेना के प्रशिक्षण या बाकी एनरोल एनरोलमेंट एनरोलमेंट वगैरह जो भी होता था इसमें कभी हस्तक्षेप नहीं करता था जरूरत भी नहीं होती थी हस्तक्षेप करने की और ये ज़बरदस्ती ये ले आने में कि नहीं इससे नुकसान है, भविष्य का नुकसान है, मुझे नहीं लगता कि भविष्य का जो अग्निवीर है उनको नुकसान होगा।
जी, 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 जी। जी।
तीस पच्चीस परसेंट तो एब्जॉर्ब हो गई और परसों जो है दस तारीख को आपको पता है कि क्राइटेरिया भी ले डाउन कर दिया है आर्मी ने कि उनतालीस परसेंट जो है उनकी ट्रेनिंग बाकी क्षमता सिखलाई देख देख के देंगे, उनतीस परसेंट जो है उनकी फिजिकल फिटनेस और बाकी चीज़ों पर होगा और बैलेंस जो है वो इनकी जो ये एग्जाम्स मतलब टेस्ट वगैरह होंगे उस पर बेस होगा।
जी। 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 जी।
तो ये सारी चीज़ें बड़ी क्लियर कर दी गई हैं कि किस तरह के लोग रखे जाएंगे और जहाँ तक इनका सवाल है, जितने अग्निवीर पैसे तो इनको मिलेंगे ही, आपको पता है सारी चीज़ें मिल रही हैं हर एक बेनिफिट्स मिलेंगी और एंड में भी इनको पैसे मिल रहे हैं लास्ट में जो निधि सेवा निधि है तकरीबन ग्यारह लाख से ऊपर ही है, तो कोई कमी नहीं रहेगी।
जी। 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 जी।
रिटायरमेंट के बाद भी इनको एक साथ एक मुश्त पैसे मिलने की, जहाँ पर कि जो ये ट्रेनिंग ले रहे हैं, जो इनका पर्सनालिटी डेवलपमेंट होगा, जो इनको ट्रेन करके ट्रेड्स में जहाँ ये काम करेंगे, उन एक्सपीरियंस को देख करके बाहर एज it is इतनी गवर्नमेंट ने भी, हर एक स्टेट गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, अपने कॉर्पोरेट्स ने, पब्लिक सेक्टर ने, सबने कर रखा है और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि ये तो लोग खुद ही ऐसे इनके सक्षम हो जाएंगे कि खुद जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं ले करके अपना ये कुछ ना कुछ चला सकते हैं और लोगों को एम्प्लॉय भी कर सकते हैं।
जी। कॉर्पोरेट्स ने भी कहा है, जी जी। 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो यहाँ तक की चीज़ें, तो हमको भविष्य का ये सोचना है बजाय नेगेटिव सोचने के कि इससे <coughs> नुकसान है।
जी।
और दोबारा मैं यही कहूँगा कि हमें जल्दीबाजी में ये सब चीज़ें नहीं बोलनी चाहिए।
जी।
अगर चार साल हैं, चार साल में कुछ कमियां होंगी, उनको दुरुस्त की जाएंगी इसमें।
जी।
और फौज ऐसा नहीं होता कि कोई आज हमारे पास आया और छोड़ दिया। दो साल के लिए कोई किसी बटालियन रेजिमेंट में जाता है तो फौज उससे टच में रहती है और वो भी अपने आप टच में रहता है।
जी।
तो ये तो चार साल रहेंगे इनको अपना मान के ही चलेंगे और वो भी कोशिश करेंगे कि कहीं ना कहीं इनका जो है आ, आ, इनको रोजगार मिल पाए उसके बाद।
जी। जी।
तो इसलिए ये आ, मैं यही वो करूँगा, हालांकि मैं नहीं कहूँगा, गलत है, राजनीतिक पार्टियों का इनका अपना वो है आ, ले, जो भी ये कहते हैं, लेकिन क्वेश्चन उठाना ये सही नहीं है इन चीज़ों के लिए, ये गलत है हर एक चीज़ पर क्वेश्चन उठाना।
जी। बिल्कुल। सही नहीं है। जी। जी।
हाँ, कमियां अगर आती हैं, और जो मैं ये कहता हूँ तीन साल से पहले नहीं पता लगेंगी, चौथे साल में ही पता लगेंगी, तो उन कमियों को ज़रूर मुझे पूरा भरोसा है, और जैसा फौज करती आई है खुद ही अपने आप को देखेंगे, उसको दूर करेंगे।
जी। जी। जी।
और फिर भी अगर हैं तो उस समय ये सवाल उठाए जा सकते हैं, और इसलिए कि हम उसको दूर करें, इसलिए नहीं कि हम उसको राजनीतिक रूप दें।
जी। जी। जी बिल्कुल।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।